हेलो, आज हम बात करेंगे ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट की। यह टेस्ट क्या होता है, क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है, इस सब के विषय में थोड़ी बेसिक जानकारी मैं आपको दूंगी। ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट क्या है? इस टेस्ट के माध्यम से हम यह जानते हैं कि यदि एक fasting पेशेंट को एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ ग्लूकोज दिया जाए तो उसकी बॉडी किस तरह से उसको हैंडल करती है। यह टेस्ट कब करने के लिए कहा जा सकता है? यह टेस्ट gestational डायबिटीज को डायग्नोज करने के लिए गोल्ड स्टैंडर्ड है और प्रेग्नेंट महिलाओं को यह टेस्ट करने के लिए कहा जा सकता है। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए पेशेंट को लैब में आना होता है fasting कंडीशन में। कम से कम आठ घंटे की fasting इस टेस्ट के लिए चाहिए। जब पेशेंट आता है तो सबसे पहले उसका fasting सैंपल लिया जाता है। उसके बाद उसके वजन के मुताबिक उसे ग्लूकोज दिया जाता है। आमतौर पे 60 किलो के पेशेंट के लिए 75 ग्राम्स ग्लूकोज दिया जाता है। ग्लूकोज देने के बाद उसके ब्लड सैंपल लिए जाते हैं, जो कि एक घंटे और दो घंटे बाद लिए जाते हैं। इसलिए पेशेंट को कम से कम दो तीन घंटे के लिए लैब में रहना पड़ सकता है। क्या इस टेस्ट से पहले कोई खास इंस्ट्रक्शन दिया जाता है? यह टेस्ट fasting कंडीशन में ही किया जाना चाहिए, इसलिए आठ घंटे की fasting चाहिए। इसके अलावा प्रेग्नेंट महिलाओं में यह टेस्ट 24 टू 28 वीक्स के बीच होना चाहिए। यदि पेशेंट कोई दवाई ले रहा हो, जैसे स्टेरॉयड, बीटा ब्लॉकर्स या एंटी डिप्रेसेंट, तो ये दवाएं टेस्ट से एक या दो दिन पहले बंद कर देनी चाहिए। क्या इस टेस्ट के समय दर्द का अनुभव होता है? इस टेस्ट के लिए खून के सैंपल की आवश्यकता होती है, इसलिए सैंपल लेते समय थोड़ी दर्द महसूस हो सकती है। टेस्ट के रिजल्ट को कैसे इंटरप्रेट करें? यदि पेशेंट को डायबिटीज है तो आमतौर पे उसका fasting blood glucose 125 milligrams पर डेसीलीटर से ज्यादा होगा और दो घंटे बाद वाले सैंपल में 200 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर से ज्यादा के ग्लूकोज लेवल्स होंगे। gestational डायबिटीज के लिए fasting सैंपल में ब्लड ग्लूकोज का लेवल 92 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर से ज्यादा होगा। एक घंटे बाद लिए जाने वाले सैंपल में ब्लड ग्लूकोज का लेवल 180 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर से ज्यादा होगा। दो घंटे वाले सैंपल में ब्लड ग्लूकोज लेवल 153 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर से ज्यादा होगा।